Hello everyone, welcome back to my channel. This is Shefali. I hope you are doing good, great at home. सबसे पहले thank you all age skin care वाली जो मेरी वीडियो थी उस पर इतना प्यार देने के लिए। सो, आज की भी वीडियो मोस्टली सिमिलर होने वाली है। इंडियन आयुर्वेदा को दुनिया भर में बड़ी से बड़ी कंपनीज इंग्रेडिएंट को अपने प्रोडक्ट्स में यूज़ करती है। इस रूटीन के लिए मुझे सिर्फ 30 डेज़ चाहिए। आपकी स्किन में डिफरेंस आपको खुद ही नज़र आएगा। 30 डेज़ के अंदर बेहतरीन स्किन के लिए आपका पहला स्टेप है फेस को क्लेंस करना एंड उसके लिए हम लेंगे कच्चा दूध। आप चाहें तो किसी कॉटन पैड में सोक करके अच्छे से निचोड़ कर उसे अपने फेस को क्लेंस कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें एक पिंच चंदन पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। कच्चा दूध हम सभी के घर में इजीली अवेलेबल होता है और ये इंग्रेडिएंट ऐसा है कि हर किसी के घर में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगा। इस वीडियो में कोई भी ऐसा इंग्रेडिएंट नहीं है जो आपके घर में अवेलेबल ना हो। दूध में प्रेजेंट लैक्टिक एसिड हमारी स्किन को नेचुरली साफ करता है। दूध में विटामिन डी भी होता है जो कि हमारे स्किन की इलास्टिसिटी को इंक्रीज करता है। फेस को क्लेंस करने के बाद नॉर्मल पानी से आप अपने फेस को साफ कर सकते हैं। अब बारी है हमारे सेकंड स्टेप की। इस स्टेप में हमें फेस पे स्टीम लेना है। स्टीम से हमारे पोर्स ओपन होते हैं। ओपन पोर्स में जमी हुई डर्ट लूजन अप हो जाती है, जिससे बाद के स्टेप में हम एक्सट्रैक्ट करेंगे। इस स्टेप को आपको हफ्ते में एक बार ही करना है, एक बार से ज़्यादा मैं एडवाइस नहीं करूँगी। 5 से 7 मिनट के बाद आपको अच्छे से स्वेटिंग होगी तो आप किसी भी नॉर्मल कॉटन क्लॉथ से अपने फेस को साफ कर सकते हैं। सेकंड स्टेप हो जाने के बाद अब बारी है थर्ड स्टेप की। थर्ड स्टेप के अंदर हम अपनी स्किन को एक्सफोलिएट करेंगे। इसमें मैंने लिया है 1 टेबलस्पून चावल का आटा, दूध। अगर आप अपनी स्किन पे नींबू लगाते हैं तो दूध के जगह पे नींबू का यूज़ कर सकते हैं। आप इसे ऐड करेंगे शहद के साथ। इन तीनों इंग्रेडिएंट को मिक्स करके आप अपने स्किन को एक्सफोलिएट कर सकते हैं। चावल का आटा आपको डायरेक्टली मार्केट में मिल जाएगा। अगर आप मार्केट से चावल का आटा नहीं लाना चाहते हैं तो आप घर पे पड़े चावलों को भी अच्छे से पाउडर फॉर्म में बनाकर उसे यूज़ कर सकते हैं। ध्यान रहे सिर्फ इतना कि चावल अच्छे से पाउडर फॉर्म में हो, बहुत ही अच्छे से आपको उसे पीसना है। आपके हाथों पर बहुत ही जेंटल प्रेशर होना चाहिए। सर्कुलर मोशन में गीले फेस पर आप इसे एज ए एक्सफोलिएटर यूज़ कर सकते हैं। स्टीमिंग के बाद जितना भी डर्ट आपकी स्किन पर है, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, वो इस स्टेप के अंदर लूजन अप हो जाएंगे और बाहर आएंगे। इस मास्क का एडिशनल बेनिफिट भी है इस मास्क को अगर आप हर तीन दिन अपने फेस पे लगाएंगे तो आपकी स्किन टोन में बहुत फ़र्क आएगा। आपकी स्किन साफ भी हो जाएगी। आपको एक्सफोलिएट करना है पाँच से सात मिनट। उसके बाद आप नॉर्मल पानी से वॉश कर लें, अच्छे से अपने कॉटन क्लॉथ से साफ कर ले अपना फेस। थोड़ी रेडनेस होगी पर वो नॉर्मल है। अब हम आते हैं अपने फोर्थ स्टेप पर, जो कि है फेस मास्क यूज़ करना। एक टेबलस्पून बेसन लेना है और उसमें एक टेबलस्पून मलाई ऐड करनी है। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप मलाई अवॉइड करें। उसके अलावा आप दही को यूज़ कर सकते हैं। मलाई ड्राई स्किन के लिए एक सेवियर है, तो आप इसे इजीली यूज़ कर सकते हैं। एक पिंच हल्दी पाउडर डालेंगे और अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करेंगे। और हल्दी मेरा फेवरेट होम रेमेडी है, और ऐसा इसीलिए क्योंकि हल्दी के बहुत सारे मेडिसिनल बेनिफिट्स हैं। अगर इसे खाया जाए तो अच्छा है, इसे लगाया जाए तो अच्छा है। ज़्यादातर बड़े-बड़े ब्रांड्स अपनी ऑर्गेनिक क्रीम हल्दी के बहुत यूज़ करते हैं, और क्यों ना करें, इतने बेनिफिट्स जो हैं। टैनिंग जैसी प्रॉब्लम हम सभी फेस करते हैं एंड बेसन बहुत ही अच्छा इंग्रेडिएंट है टैनिंग को हटाने के लिए। ऑल इन ऑल ये मास्क बहुत ही अच्छा है और तीन दिन में एक बार आप इस मास्क को लगा सकते हैं। ट्वेंटी मिनट्स के बाद अपने फेस को करना है वॉश, और इस मास्क को वॉश करते टाइम आपको थोड़ा सा हटाने के लिए बहुत पेशेंस रखना होगा क्योंकि इसको हटाना थोड़ा टास्क ही है। अब बारी है फेस पे आइसिंग करने की। अगर आपकी स्किन सेंसिटिव है तो आपको बहुत ज़्यादा ठंडा लगेगा, तो इसी को कॉटन क्लॉथ्स में आप अपने आइस क्यूब को रख सकते हैं, धीरे-धीरे इसे डैप कर सकते हैं। बट आप अगर मेरी बात करें तो मैं इसे अपने स्किन पे डायरेक्टली यूज़ करती हूँ। फेस में आइसिंग करने से आपकी स्किन टाइटन होगी। हमने स्टीम किया है, उसके बाद एक्सफोलिएट किया है, उसके बाद मास्क लगाया है, तो हमारी स्किन के पोर्स ओपन हो चुके हैं। आइसिंग करने से हमारी स्किन के पोर्स वापस टाइटन हो जाएंगे। आइसिंग करने के बाद आपके गाल एकदम रेड हो जाएंगे, एकदम कश्मीरी रेड। उसके बाद आप एलोवेरा जेल लगा सकते हैं स्किन पर। अगर आप चाहें तो अपना फेवरेट मॉइस्चराइज़र लगा के प्रोसेस को यहीं एंड कर सकते हैं, पर मैं एलोवेरा जेल लगाने के बाद वापस से अपनी स्किन में आइसिंग करूंगी। और हाँ, एक चीज़ और, जब हम एक्सपेंसिव फेशियल करते हैं तो वहाँ पर भी स्टेप को फॉलो किया जाता है। बस फ़र्क इतना है, वहाँ हमसे बहुत सारे पैसे ले लेते हैं और घर पर तो सारी चीज़ें अवेलेबल है इजीली, और एलोवेरा जेल भी सभी के घर पे होता है।
आइसिंग करने के बाद अब नॉर्मल पानी से इसको वॉश कर सकते हैं या आप टॉवल से जेंटली रिमूव कर सकते हैं। सिंपल और बेसिक स्टेप हैं, सभी ने फॉलो कर लिए होंगे। क्या आप लोग लास्ट स्टेप गेस कर सकते हैं? I am sure आपने गेस कर ही लिया होगा। अब बारी है फेशियल मसाज की। फेशियल मसाज को आप अपना मैक्सिमम एक हफ्ते में एक बार तो कर ही सकते हैं। फेवरेट फेस का सीरम अगर आपके पास है तो आप उसे यूज़ कर सकते हैं, या अगर आपके पास फेस सीरम नहीं है तो बादाम का तेल या कोकोनट ऑयल। कोकोनट ऑयल आपको नहीं यूज़ करना है, बस बादाम का तेल यूज़ करना है। उसके बाद फेस को अच्छे से मसाज कर सकते हैं। आइडियली मसाज 15 से 20 मिनट करें। Step by step facial massage skin tone के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। Step by step facial massage सीखने के लिए YouTube पे बहुत सारी videos अवेलेबल हैं। फेशियल मसाज के लिए रोलर्स होना ज़रूरी नहीं है, आप अपने फिंगर टिप से बहुत अच्छे से जेंटली मसाज कर सकते हैं। बस आपका प्रोसेस ठीक होना चाहिए और हाथ भी अच्छे से ग्रीसी होने चाहिए। एंड देयर यू गो, हमने सारी टिप्स फॉलो कर ली, ना हमें बाहर जाना पड़ा ना पैसे खर्च करने पड़े। आई होप आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and comment और SUBSCRIBE करना मत भूलना। आप सभी SUBSCRIBE करना भूल जाते हो तो please subscribe to my channel and lots of love to my followers और to my subscriber. Thanks for watching, bye bye.